हेल्प से 67.5 डिग्री एंगल कैसे ड्रॉ करें। तो ठीक है, तो उसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले एक स्केल लेंगे और एक लाइन ड्रॉ करेंगे। तो हम एक लाइन ड्रॉ कर देते हैं और हमें जहाँ पे भी 67.5 डिग्री एंगल फॉर्म करना होगा वहाँ पे एक सेंटर, एक पॉइंट मार्क करेंगे, ठीक है। और उसके बाद प्रोसीजर समझेंगे। देखिए हमें 67.5 डिग्री एंगल ड्रॉ करनी है, तो 67.5 डिग्री ड्रॉ करने के लिए कैसे करेंगे, तो सबसे पहले देखते हैं 67.5 को अगर 2 से मल्टीप्लाई करते कितना आता है, 135। तो अगर हम 135 ड्रॉ कर लेते हैं तो इसका मतलब 67.5 आ जाएगा। कैसे, इसका बाइसेक्ट कर देंगे तो, तो 35 ड्रॉ कैसे करेंगे, 35 ड्रॉ करने के लिए क्या करेंगे, 90 ड्रॉ करेंगे, फिर उसके बाद 45 ड्रॉ करके ऐड करेंगे तो हमारा 135 आ जाएगा और 135 को बाइसेक्ट कर देंगे तो अपना 67.5 डिग्री आ जाएगा। तो चलिए क्या करेंगे, इसको सेंटर लेके और अपने कन्वीनियंस, अपने सुविधा के अकॉर्डिंग एक रेडियस कट करेंगे। देखिए एक रेडियस आर कट कर दिया, देखिए थोड़ा सा, ठीक है, ठीक है। अब जहाँ पे ये आर्क और लाइन इंटरसेक्ट हुआ इसको सेंटर लेके एक आर्क कट करेंगे। यहाँ पे आर्क कट हो गया, उसके बाद यहाँ पे फिर इसको सेंटर लेके एक आर्क कट करेंगे, ठीक है, ओके। तो देखिए यहाँ तक हमारा 60 हो गया, या इस पॉइंट को और इस पॉइंट को ज्वाइन करेंगे तो 60 हो जाएगा, और इस पॉइंट को और इस पॉइंट को ज्वाइन करेंगे तो 120 हो जाएगा। लेकिन हमें चाहिए पहले क्या, 90। तो देखिए यहाँ तक इस पॉइंट को और इस पॉइंट के बीच में एंगल कितना हुआ, 60 हुआ, और इस पॉइंट को और इस पॉइंट के बीच में, इस पॉइंट, यह पॉइंट और यह पॉइंट के बीच में एंगल कितना हुआ, 60 हुआ। तो अगर इस 60 का बाइसेक्ट कर देंगे तो 30 30 हो जाएगा। तो यहाँ तक 60 हो गया और इसमें से एक 30 ले लेंगे, कितना हो जाएगा, 90 हो जाएगा। हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? तो चलिए इस एंगल को हम बाइसेक्ट करते हैं। तो इस एंगल को हम बाइसेक्ट किए तो यहाँ पे जो था पॉइंट आया। तो जब इस पॉइंट को और इस पॉइंट को एक लाइन से ज्वाइन करेंगे तो इसके बीच में एंगल फॉर्म होगा कितना, इसके बीच में एंगल फॉर्म होगा 90। देखिए तो इधर 90, इधर भी 90, ओके, क्योंकि यहाँ तक 60 हुआ और इस एंगल में से 30 ले लिया तो 60 प्लस 30 90 हो गया, ठीक है। अब 90 हमने ड्रॉ कर लिया। अब उसके बाद कितना ड्रॉ करना है, 45। तो देखिए हम जानते हैं कि एक लाइन पे सभी एंगल सम कितना होता है, 180 होता है। डैट मीन्स देखिए इधर भी 90, इधर भी 90, ओके, इधर भी 90, इधर भी 90, तो यहाँ तक 90 आ गए। अब हमें जाना कितना है, 45। तो इधर भी 45 होगा, 45 होगा ना, इधर भी 90 होगा। तो अगर इस 90 का बाइसेक्ट करेंगे तो यह 45 45 हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, इस साइड वाला जो 45 है उसको सेलेक्ट कर लेंगे, उसको ऐड कर लेंगे किसमें, इस 90 में। तो 90 प्लस 35 कितना हो गया आपका, हो जाएगा आपका 135 हो जाएगा। तो चलिए, तो देखिए सबसे पहले इसको थोड़ा सा और एक्सटेंड कर देता हूँ, इसको यहाँ तक ज्वाइन कर देता हूँ क्योंकि 135 ड्रॉ करनी है। तो इस पॉइंट को सेंटर लेके एक आर्क कट करते हैं और इस पॉइंट को सेंटर लेके एक आर्क, तो दोनों आर्क इंटरसेक्टिंग पॉइंट जो यहाँ पे है, अब इस पॉइंट को और इस पॉइंट को ज्वाइन करेंगे तो इसके बीच में जो एंगल फॉर्म्ड होगा वह कितना होगा, वह आपका कहीं होगा कितना, वह होगा आपका ये जो था, देखिए यहाँ तक 90 और ये 90 का बाइसेक्ट किया तो 45 45 हो गया, तो 45 में से हम क्या कर लिए एक नाइन, ए, फोर, सॉरी, 90 में से एक 45 को ले लिया, तो यहाँ तक 90 प्लस 45 135 हो गया। अब इस 35 का बाइसेक्ट करेंगे तो हमारा कितना है 67.5 डिग्री आ जाएगा। तो चलिए इसको बाइसेक्ट करने के लिए क्या करेंगे, तो देखिए हमने जो आर्क ड्रॉ किया है, देखेंगे कि ये जो आर्म है और ये आर्म कहाँ कट के, एक यहाँ पे कट हुआ, एक यहाँ पे कट हुआ, जो एंगल फॉर्म्ड हुआ उसके पास उसके उस पे देखेंगे, ठीक है। तो फिर अपने सुविधा के अकॉर्डिंग जो था एक रेडियस सेट करके और दोनों पॉइंट को सेंटर लेके एक आर्क कट करेंगे। तो देखिए एक आर्क कट कर दिया और इसको सेंटर लेके एक आर्क कट किया, देखिए अभी इंटरसेक्ट नहीं हुआ, तो फिर इसको सेंटर लेके इसको थोड़ा सा एक्सटेंड कर देंगे, तो यहाँ पे दोनों इंटरसेक्ट हुआ। तो जब इस पॉइंट को और इस पॉइंट को ज्वाइन करेंगे तो ये अपना 135 एंगल जो है बाइसेक्ट हो गया। That means ये एंगल जो होता है 67.5 डिग्री हो गया और ये भी एंगल जो है 67.5 डिग्री हो गया, ठीक है, ठीक है।